नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका Google ad account suspend हो चुका है और उसमें आपका पेमेंट है तो आप किस तरह से उसे विड्रॉल कर सकते हैं। इसके लिए आप आगे वीडियो में बने रहिए। मेरा नाम है गौरव और चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों Google ad account को ओपन कर लेना है। अपने ईमेल से लॉगिन करने के बाद आपका इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। इंटरफेस खुलने के बाद आप देख सकते हैं ऊपर में your account is suspended करके लिखा हुआ है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइड का ऑप्शन है और कॉन्टैक्ट अस का है। इसमें आप इसे री अप्लाई भी कर सकते हैं। री अपील आप जिस तरह से करेंगे वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपका गूगल अकाउंट सस्पेंड हो चुका है तो उसे आप री अपील कैसे कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों मेरे अकाउंट में 493.30 पैसा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इस अकाउंट से पेमेंट मुझे किस तरह से अपने अकाउंट में विड्रॉल करना है मैं इसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो मैं आपको अपलोड करता रहूं। दोस्तों दोस्तों अभी मैं आप देख सकते हैं मैंने ये अकाउंट को ओपन किया है। यहाँ पे आपको क्या करना है, एडमिन करके नीचे में लिखा हुआ एक टूल करके ऑप्शन है, मैंने टूल पे क्लिक कर दिया है। नीचे में देखिए बिलिंग लिखा हुआ है, उसके नीचे में एडमिन लिखा होगा, एडमिन पे क्लिक करना है। एडमिन के पे क्लिक करने के बाद आपका इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। अभी यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो अकाउंट है वो एक्टिव करके दिखा रहा है। इस पे मुझे क्या करना है, यहाँ पे नीचे में देखेंगे कैंसिल माई अकाउंट करके लिखा हुआ है। अभी आपको मैं दिखाता हूँ इसे अकाउंट को कैंसिल करना है। इसे यहाँ पे मैं कैंसिल पे टच करता हूँ। जैसे मैं कैंसिल पे टच करूँगा यहाँ पे आपका रीएक्टिवेट करने के लिए बताएगा अकाउंट। तो आपको रीएक्टिवेट नहीं करना है, इसी तरह से आपको कैंसिल के पे टच करने के बाद छोड़ देना है। छोड़ने के बाद आपका सेवन वर्किंग डे में पेमेंट आ जाएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ईमेल आ जाएगा आपके ईमेल पे। ईमेल मैं अभी आपको खोल के दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है if you cancel your account your ads will stop it करके लिखा हुआ है। तो इसे मैं अभी आपको मैंने कैंसिल करके दिखा दिया। आप देख सकते हैं मेरा ईमेल जो है वो आ चुका है। ईमेल को जैसे मैं खोलूँगा इसमें प्रॉपर लिखा हुआ है कि मेरा सेवन वर्किंग डे के अंदर पेमेंट आ जाएगा। वन वीक यहाँ पे लिखा हुआ है। वन वीक में सैटरडे और संडे काउंट नहीं होता है। यहाँ पे देख सकते हैं your get a refund soon करके लिखा हुआ आ गया। मेरा जो Google ad payment ID है वो भी आ चुका है ये मेल में। अभी आप देख सकते हैं। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये मैंने आपको दोबारा से रिपीट किया है और वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।